आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का जन्म 20 अगस्त 1907 ईस्वी में बलिया जिले के दुबे का छपरा ग्राम में हुआ। आपके पिता अनमोल दुबे, माता ज्योतिकली देवी। आपकी शिक्षा का प्रारंभ संस्कृत से हुआ। इंटर के बाद आपने काशी हिंदू विश्वविद्यालय से ज्योतिष व साहित्य में आचार्य की उपाधि प्राप्त की। शान्ति-निकेतन में 1940 ईस्वी में हिंदी व संस्कृत के अध्यापक बने। यही आपको विश्व कवि रविन्द्रनाथ टेैगोर का सानिध्य मिला। साहित्य सृजन की ओर भी अभिमुख हो गए। सन 1956 ईस्वी में काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हिंदी विभाग में अध्यक्ष नियुक्त हुए। आप पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ में हिंदी विभागाध्यक्ष रहे। सन उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में लखनऊ विश्वविद्यालय ने आपको डिलीट, सन उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी में भारत सरकार ने पद्म भूषण की उपाधि से विभूषित किया। 19 मई उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी को आपका देहावसान हो गया। साहित्यिक परिचय। द्विवेदी जी ने बाल्यकाल से ही व्योमकेश शास्त्री से कविता लिखने की कला सीखनी आरंभ कर दी थी। शांति निकेतन में पहुंचकर आपकी प्रतिभा और अधिक निखरने लगी। कविंद्र रविंद्र का आप पर विशेष प्रभाव पड़ा। बंगला साहित्य से भी आप बहुत प्रभावित थे। आप उच्च कोट के शोधकर्ता, निबंधकार, उपन्यासकार एवं आलोचक थे। सिद्ध साहित्य, जैन साहित्य व अपभ्रंश साहित्य को प्रकाश में लाकर और भक्ति साहित्य पर उच्च स्तरीय समीक्षात्मक ग्रंथों की रचना करके आपने हिंदी साहित्य की महान सेवा की। द्विवेदी जी ने अनेक विषयों पर उत्कृष्ट कोट के निबंधों और नवीन शैली पर आधारित उपन्यासों की रचना की है, पर विशेष रूप से वैयक्तिक एवं भावात्मक निबंधों की रचना करने में अद्वितीय रहे। द्विवेदी जी उत्तर प्रदेश ग्रंथ अकादमी के अध्यक्ष, हिंदी संस्थान के उपाध्यक्ष रहे। कबीर पर उत्कृष्ट आलोचनात्मक कार्य करने से आपको मंगला प्रसाद पारितोषिक प्राप्त हुआ। सूर साहित्य पर इंदौर साहित्य समिति ने स्वर्ण पदक प्रदान किया। कृतियाँ: निबंध, विचार और वितर्क, कल्पना, अशोक के फूल, कुटज, साहित्य के साथी, कल्पलता, विचार प्रवाह, आलोक पर्व, उपन्यास पुनर्नवा, बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्रलेख, अनामदास का पोथा, आलोचना साहित्य, सूर साहित्य, कबीर सूरदास और उनका काव्य, हमारी साहित्यिक समस्याएं, हिंदी साहित्य की भूमिका, साहित्य का साथी, साहित्य का धर्म, हिंदी साहित्य, समीक्षा साहित्य, नखदर्पण में हिंदी कविता, साहित्य का मर्म, भारतीय वांग्मय, कालिदास की लालित्य योजना, शोध साहित्य, प्राचीन भारत का कला विकास, नाथ संप्रदाय, मध्यकालीन धर्म साधना, हिंदी साहित्य का आदिकाल, अनुदित साहित्य, प्रबंध चिंतामणि, पुरातन प्रबंध संग्रह, प्रबंध कोश, विश्व परिचय, मेरा बचपन, लाल कनेर, संपादित साहित्य, नाथ सिद्धों की बानियां, संक्षिप्त पृथ्वीराज रासो, संदेश रासक, भाषा शैली। द्विवेदी जी भाषा के प्रकाट विद्वान थे। संस्कृत निष्ठ शब्दावली के साथ साथ आपने निबंधों में उर्दू, फारसी, अंग्रेजी व देशज शब्दों का भी प्रयोग किया। आपकी भाषा प्रौढ़ होते हुए भी सरल, संयत, बोधगम्य है। मुहावरेदार भाषा का प्रयोग आपने किया है। इनकी भाषा शुद्ध संस्कृत निष्ठ साहित्यिक खड़ी बोली है। आपने गवेषणात्मक शैली, आलोचनात्मक शैली, भावात्मक शैली, हास्य व्यंग्यात्मक शैली, उदाहरण शैली का प्रयोग किया। भाषा शुद्ध संस्कृतनिष्ठ साहित्यिक खड़ी बोली। आपका जन्म 1907 बीएचयू के बाद पंजाब विश्वविद्यालय चंडीगढ़ से 1960 में जुड़े। पद्म विभूषण का सम्मान उन्नीस सौ सत्तावन, साहित्यिक अकादमी पुरस्कार उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस मई उन्नीस सौ उन्यासी को आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का निधन हो गया।